प्रिय मित्रों, आज आपको हम बताएँगे कि होली क्यों मनाई जाती है। इसके पीछे कुछ कथा है, जिसके संदर्भ में हम कुछ जानकारी आपको देंगे। मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। साथ ही घंटी के निशान को दबाना नहीं भूलिएगा। शिव पुराण के अनुसार हिमालय की पुत्री पार्वती शिव से विवाह करने हेतु बहुत कठोर तप कर रही थी और उधर भगवान भोलेनाथ भी तपस्या में लीन थे और शिव पार्वती के शादी उपरांत उनसे जो पुत्र होता उसी से तारकासुर का वध होता। उसने तारकासुर ने इंद्र को नाको दम कर दिया था, तो इसमें इंद्र का भी इंद्र का भी शिव पार्वती विवाह में स्वार्थ छिपा था कि तारकासुर का वध शिव पार्वती के पुत्र द्वारा होना था। इसी वजह से इंद्र ने कामदेव को शिव जी की तपस्या भंग करने भेजा, परंतु शिव ने क्रोधित होकर कामदेव को ही भस्म कर दिया। शिव जी की तपस्या भंग होने के बाद देवताओं ने शिव और पार्वती से विवाह के लिए राजी कर लिया। इस कथा के आधार पर होली में काम की भावना को प्रतीकात्मक रूप से जलाकर सच्चे प्रेम की विजय उत्सव मनाया जाता है। कंस को जब आकाशवाणी द्वारा पता चला कि वसुदेव और देवकी का आठवां पुत्र उसका नाश करेगा, तो कंस ने वसुदेव तथा देवकी को जेल में डाल दिया। कारागार में जन्म जन्मे देवकी के छह पुत्रों को कंस ने मार दिया। सातवें पुत्र स्वयं शेषनाग अवतार बलराम थे, जिनके अंश को जन्म से ही पूर्व वसुदेव की दूसरी पत्नी रोहिणी के गर्भ में स्थानांतरित कर दिया गया था। आठवें पुत्र के रूप में श्री कृष्ण का अवतार हुआ। वसुदेव ने रात में ही श्री कृष्ण को गोकुल में नंद और जसोदा के यहाँ पहुंचा दिया और उनकी नवजात कन्या को अपने साथ लेते चले आए। कंस उस कन्या को मार नहीं सका। जब मारने के लिए कन्या को उठाया तो कन्या आकाश में उड़ गई और आकाशवाणी हुई कि अरे मूर्ख, तू क्या हमको मारोगे, तेरा तेरा मारने वाला गोकुल में जन्म ले लिया। तब कंस ने उस दिन गोकुल में जन्मे सभी शिशुओं की हत्या करने का काम राक्षसी पुतना को सौंपा। वह सुंदर नारी का रूप बनाकर शिशुओं को विष का स्तनपान कराने गई, लेकिन श्री कृष्ण ने राक्षसी पुतना का वध कर दिया। यह फाल्गुन पूर्णिमा का दिन था, अतः बुराई के अंत की खुशी में होली मनाई जाने लगी। होली का त्यौहार राधा कृष्ण के पवित्र प्रेम से भी जुड़ा है। बसंत में एक दूसरे पर रंग डालना श्री कृष्ण लीला का ही अंग माना गया है। मथुरा वृंदावन की होली राधा कृष्ण के प्रेम रंग में डूबी होती है। बरसाने और नंदगांव की लठमार होली विश्व प्रसिद्ध है। होली पर होली जलाई जाती है। अहंकार की अहं की बैर द्वेष की, ईर्ष्या की, संशय की और प्राप्त किया जाता है विशुद्ध प्रेम। प्रहलाद और होलिका का प्रसंग तो लगभग सभी लोग जानते ही होंगे। माना जाता है कि होली का पर्व शुरू में प्रहलाद और होलिका से जुड़ा है। दोनों की कथा विष्णु पुराण में उल्लिखित है, लिखा हुआ है। हिरण्यकश्यप ने तपस्या करके भगवान से वरदान प्राप्त किया कि वह तो न पृथ्वी पर मर सकता था, न आकाश में, न दिन में, न रात में, न घर में, न बाहर में, न अस्त्र से, न शस्त्र से, न नर से, न पशु से। वरदान के बल से उसने देवताओं और मानव सभी लोगों को जीत लिया और विष्णु की पूजा ही बंद करा दी। परंतु पुत्र प्रहलाद की को नारायण की भक्ति से विमुख नहीं कर सका। हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को बहुत कष्ट दी, परंतु उसने विष्णु भक्ति नहीं छोड़ी। हिरण्यकश्यप की बहन होलिका को वरदान प्राप्त था कि वह आग में नहीं जलेगी। अतः दैत्यराज ने होलिका को प्रहलाद का अंत करने के लिए प्रहलाद सहित आग में प्रवेश करा दिया, परंतु होलिका का वरदान निष्फल साबित हुआ और वह स्वयं उस आग में जलकर मर गई। बस प्रहलाद की इस जीत की खुशी में होली का त्यौहार मनाया जाने लगा। दूसरे एक और कथा है कि पुराने समय में एक राजा हुए, उनका नाम था राजा पृथु। उनके समय में एक राक्षसी थी ढूंढी, वह नवजात शिशुओं को खा जाती थी। राक्षसी को वर प्राप्त था कि उसे कोई भी देवता मानव अस्त्र या शस्त्र नहीं मार सकेगा, न ही उस पर मौसम का प्रभाव होगा, न सर्दी न गर्मी और वर्षा का उस पर कोई असर नहीं होगा। लेकिन शिव के एक श्राप के कारण बच्चों की शरारतों से मुक्त नहीं थी। माने उसको भोले बाबा का एक श्राप था कि बच्चा के शरारत से तुम नहीं बच सकती हो। राजा को ढूढ़ी को खत्म करने के लिए राजपुरोहित ने एक उपाय बताया कि यदि फाल्गुन मास की पूर्णिमा के दिन जब न अधिक सर्दी होगी न अधिक गर्मी होगी, क्षेत्र के सभी बच्चे एक एक लकड़ी एक जगह पर रखे और जलाएं, मंत्र पढ़े और अग्नि की परिक्रमा करे तो राक्षसी मर जाएगी। हुआ भी ऐसा, हुआ भी ऐसा ही। इतने बच्चे एक साथ देखकर राक्षसी ढूढ़ी अग्नि के नजदीक आई तो उसका मंत्रों के प्रभाव से वही विनाश हो गया। तब से इसी तरह मौज मस्ती के साथ होली मनाई जाने लगी। मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके कमेंट करके जरूर बताइएगा।